हाँ तो दोस्तों आज हम बात करने वाला है रवीना टंडर और उनकी बेटी के बारे में और दोस्तों हम आपको बता देगी रवीना टंडर 90 के दशक की सूपर स्टार अभीनेत्रियों में से एक है उन्होंने बॉलिवुड को हिट फिल्में दी है उस समय उनका नाम बॉलिवुड की टॉप खूबसूरत अभीनेत्रियों में आता था रवीना दिखने में बहुत खूबसूरत और ग्लैमलर्स है आपको बता दे रवीना के कई अफेर्स भी एक्टरस के साथ रह चुके है लेकिन उन्होंने साल 2004 में अनिल खडानी से शादी क कर ली थी आपको बता दे इस समय फिल्मी दुनिया से वह बहुत दूर है और अपनी फैमली पर ध्यान दे रही है आपको बता दे रवीना हाली में एक गाने में सुनिल शैटी के साथ नजर आई थी जो कि उनके पुराने गाने शहर की लड़की का रिमिक्स है बात करते हैं उनकी बेटी की तो हम आपको बता दे कि दोस्तों रवीना ने साल 2005 में उनकी बेटी राशा को जरम दिया था इस से राशा अब 15 साल की हो चुकी है बता दे कि राशा अपनी मा जैसी ही नजर आती है राशा दिखने में खुबसूरत तो है ही उनकी हाइट भी काफी लंबी है वो कुछ सालम में अपनी मा से भी लंबी हो जाएंगी तो दोस्तों अगर आपको भी राशा अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरू करें और हमारी वीडियो के साथ एंड तक बने रहे तो दोस्तों आपको बता दे कि रवीना राशा से बहुत प्यार करती है और वो राशा के साथ अपनी सोचल मीडिया अकाउंट पर तस्वीरे भी शेयर करती रहती है हाली में रवीन अपनी बेटी की राशा के साथ स्पोट हुई थी इस दोरान रवीना और उनकी बेटी साथ में नज़र आई थे रवीना और राशा उस समय बहुती ग्लैमलर्स और खुबसूरत लग रहे थे आपको शायद पता होना होता हम बता दे कि रवीना ने सिंगल मदर के तौर पर 1990 में ही पूजा और छाया टंडन को गोद लिया था अब वो उन दोनों के शादी कर चुकी है बाद में रवीना ने साल 2004 में फिल्म में दिस्ट्रिब्यूटर अनिल खडाना से शादी कर ली और दोनों की अपनी एक बेटी राशा और एक बेटा रनबीर भी है तो दोस्तो कैसी लगे आपको रवीना टंडन के बेटी राशा टंडन हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बता है और अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेर करना ना भूले और बॉलिवुड और टीव इंडेस्ट्री से जुड़ी ऐसी खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाए